क्या हुआ इस स्मैकडाउन में। तो दोस्तों स्मैकडाउन में पहला एंट्रेंस होता है Cody Rhodes the undisputed world heavyweight championship title के होल्डर दोस्तों। उसके बाद दोस्तों निक एल्डिस अनाउंस करते हैं उनके कंपेटिटर रहेंगे दोस्तों लोगन पॉल। दोस्तों आने वाले वक्त में हमें यूनाइटेड स्टेट चैंपियनशिप टाइटल और अनडिस्प्यूटेड टाइटल दोनों एक साथ लग जाएंगे दोस्तों। चैंपियन वर्सेस चैंपियन मैच होगा इस king of the ring tournament में दोस्तों। उसके बाद होता है बैरन कॉर्बिन और कार्मेलो हाइस का एक टूर्नामेंट मैच, जीतने वाला सेमीफाइनल में जाएगा king of the ring tournament में। दोस्तों यहाँ पर बैरन कॉर्बिन बहुत दिनों के बाद रिटर्न हुए थे और अपना जलवा दिखाते हुए दिखाई देते हैं। नए नए मूव्स उठा उठा कर पटक डालते हैं कार्मेलो हाइस को, लेकिन कार्मेलो हाइस पीछे नहीं रहता और अपने एथलेटिक मूव से बैरन कॉर्बिन को मजा चखाता है। उसके बाद यहाँ पर पड़ जाता है खतरनाक सा क्लोज लाइन, लेकिन in the end Carmelo Hayes roll up करके बैरन कॉर्बिन को ये मैच जीत जाता है। तो दोस्तों उसके बाद होता है ब्लड लाइन का मैच। ब्लड लाइन में दोस्तों सोलो सिकोआ, टामा टोंगा और टांगा लोआ आ जाते हैं दोस्तों। इसके अंदर दोस्तों यहाँ पर एक अनाउंसमेंट कर दिया है कि सोलो सिकोआ Roman Reigns के इशारों पर चल रहे हैं, तो वो दोस्तों टेम्पररी ट्राइबल चीफ है अब की बार। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर टामा टोंगा को ख़तरनाक तरीके से खतरनाक तरीके से मारते हैं स्ट्रीट प्रॉफिट्स एक। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर चीट करके टामा टोंगा इस मैच को जीत जाते हैं। इन दी एंड दोस्तों सोलो सिकोआ अपना जलवा दिखाते हैं और वो वहाँ से चले जाते हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर बहुत ही ख़तरनाक मेन इवेंट मैच होता है Randy Orton versus AJ Styles के बीच। दोस्तों ये एक और टूर्नामेंट का मैच होता है। इसके अंदर दोस्तों रैंडी ऑर्टन अपना जलवा दिखाते हैं, ऑडियंस भी चीयर अप करते हैं रैंडी ऑर्टन को। एजे स्टाइल के साथ कोई नहीं रहता। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर वंस मोर कहते हैं दोस्तों ऑडियंस, तो रिंग पे दोस्तों साइड सुप्लेक्स पड़ जाता है एजे स्टाइल को। उसके बाद दोस्तों एजे स्टाइल रैंडी ऑर्टन के लेग पर टारगेट करते हैं और एक ग्रैपल मूव भी लगाते हैं, लेकिन इन दी एंड दोस्तों रैंडी ऑर्टन को जोश आ जाता है और क्लोज लाइन और डीडीटी लगा देते हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर एजे स्टाइल फेनोमिनल फोरआर्म लगा देते हैं। उसके बाद अपना फिनिशर लगाने की कोशिश करते हैं कि अचानक आरकेओ आउट ऑफ नोवेयर लग जाता है और ये मैच को रैंडी ऑर्टन एक आरकेओ से जीत लेते हैं। दोस्तों आज की स्मैकडाउन की तो यही अपडेट थी, लेकिन दोस्तों अब हम बताएंगे आने वाला नया रूमर। दोस्तों आने वाला रूमर में कोडी रोड्स और लोगन पेल पॉल के बीच मैच होगा, जिसके अंदर कोडी रोड्स लोगन पॉल की यूनाइटेड स्टेट चैंपियनशिप टाइटल ले लेंगे। और दोस्तों आने वाले वक्त में हमें रॉक वर्सेस कोडी रोड्स का मैच देखने को मिलेगा, जिसके अंदर रॉक कोडी रोड्स की अनडिस्प्यूटेड चैंपियनशिप टाइटल ले लेंगे और होगा दोस्तों the OG bloodline versus the new bloodline, Roman Reigns की ब्लड लाइन और रॉक की ब्लड लाइन के बीच एक वन ऑन वन मैच। दोस्तों यही कुछ रूमर्स थे आने वाले वक्त के लिए। किंग ऑफ द रिंग के बाद यही रूमर घटेंगी। तो दोस्तों आपको ये वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट में ज़रूर बताइएगा। Thanks for watching, see you later from Predators Wrestling.